बदलते समय के साथ आज हमने परमानू बोम और हाइडरोजन बोम जैसे घातक हतियार बना लिये हैं और संबभ है कि आने वाले समय में हम एंटीमेटर बोम भी बना लें लेकिन एक ऐसा भी वक्त था जब इन घातक हतियारों का निर्माण ही नहीं हुआ था लेकिन कुछ ऐसे हतियार थे जिनके दम पर पूरा विस्व एक दूसरे से लड़ रहा था जी हां मैं बात कर रहा हूँ फर्स्ट वर्ड वोर की अगर आपको हतियारों को जानने में रूची है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है नमस्कार आप देख रहे हैं रहेश्य टीवी और मैं हूँ कुलदेप सिंग तो चलिए चलते हैं सन 1914 में प्रेथम विस्व युद 28 जुलाई 1914 से लेकर 11 नॉमबर 1918 तक चला और इस युद में कुछ ऐसे खतरनाक हतियारों का उप्योग किया गया था जिनका नाम सुनते ही दुस्मन के पैरोतले जमीन खेशक जाती थी आज मैं आपको ऐसे ही नो हतियारों के बारे में बताने जा रहा हूँ जिनोंने प्रेथम विस्व युद में महत्पूर्ण भूमे काने भाई नमबर 9 पर है ली एन्फिल्ड ली एन्फिल्ड को जेम्स पी ली ने डेजाइन किया था यह खासतोर से ब्रिटिस सेना के लिए बनाई गई थी इस गन का उप्योग लंबी दूरी पर छिपे दुस्मन पर किया जाता था इसका इस्तमाल 1896 के बोर युद में भी किया गया था वैसे तो प्रथम विश्विद के समय पंडूबियां इतनी विक्षित नहीं हुई थी लेकिन उस समय सबसे उन्नत पंडूबि टाइप यू-93 ही थी इस समय का उप्योग जर्मन नोसेना के दौरा किया गया था यू-93 की उचाई 8.25 मीटर थी इस सबमरीन की रफ्तार करीब 31 किलोमेटर पर होवर तक पहुँच सकती थी जो कि उस समय के लिहाज से बहुत ज़ादा थी नमबर सेवन माउजर 98 माउजर 98 फर्स्ट वर्ड वोर में इस्तमाल की गई बेहद एडवांस टेकनोलोजी की राइफल थी माउजर 98 का निर्मान 1895 में पोल माउजर ने किया था और इसे माउजर 98 नाम 1898 में दिया गया माउजर 98 का वजन लगबग 4.09 किलोग्राम था इस गन में 8.08 mm की गोलियों को लोड किया जा सकता था इसकी लोगप्रियता का एक कारण यह भी था कि इसका निशाना बिल्कुल अचूप माना जाता था मतलब कि एक बार गोली चलाओ और भूल जाओ नमबर 6. लूगर पिस्टल लूगर पिस्टल को पर बेल्लम पिस्टोल के नाम से भी जाना जाता है यह एक ओटोमेटिक गन थी जिसे जर्मन सेना के उपयों के लिए सन 1900 में बनाया गया था इस पिस्टल में 7.65 और 9 मिलिमेटर वाली गोलियों का इस्तमाल किया जाता था इसमें एक बार में 8 गोलिया डाली जाती थी छोटी होने के करण इसे आसानी से कैरी किया जा सकता था और इसलिए ये एक अच्छी सेकेंडरी वेपन गन मानी जाती थी इस गन का इस्तमाल जर्मन सेना के द्वारा 1908 से लेकर 1938 तक किया गया था इसके लाओ कई अन्य देश जैसे ब्राजील, बुलगारिया, इरान, स्विजर लैंड जैसे देशों की सेना उने भी इस गन का इस्तमाल किया था यह मसीन गन प्रेथम विस्विद में बहुती घातक मसीन गन साबित हुई इसका सबसे बड़ा कारण यह था कि इस मसीन गन में एक ही बार में गोलियों की अच्छी खासी मातरा आ सकती थी और साथ ही में यह बहुती कम समय में तेजी से बैक टू बैक फाइरिंग कर सकती थी अगर कोई एक बार इसके सामने आ गया तो फिर भाई उसका तो भगवानी मालिक है यह गन हीरा मैकसिम ने 1894 में डिजाइन की थी इस गन के दौरा एक बार में लगभग 500 राउंड फाइर किया जा सकता था प्रेथम विस्विद में लेविस गन का उपयोग अमेरिका द्वारा किया गया था यह भी एक ओटोमेटिक मसीन गन थी लेकिन यह दूसरी मसीन गनों के मुकाबले बेहद हलकी थी जिसके कारण इसे एक जगए से दूसरी जगए आसानी से सिफ्ट किया जा सकता था इस गन के दौरा एक मिन्ट में 500 से लेकर 600 तक राउंड फाइर किये जा सकते थे यही कारण था कि अमेरिकी सेना ने इसका इस्तमाल लंबे समय तक किया और प्रेथम इस विद्व में ये अमेरिकी सेना की ताकत बनी मार्क वी टैंक अपने समय का बेहद एडवान्स और खतरनाक हतियार था इसे ब्रिटिस सेना के लिए बनाया गया था और इसी के दम पर ब्रिटिस सेना ने अनेक युद्ध जीते थे ये टैंक इतना खतरनाक था कि इसके चलने की आवाज सुनते ही आसपास का इलाका खाली हो जाया करता था इस टैंक का वजन 28 टन था लेकिन फिर भी इसकी गती 5.9 किलोमेटर पर होवर थी प्रेथम विश्यूद में केवल थल सेना का ही दबदबा नहीं था बलकि वायू सेना और नो सेना का भी वर्चस्यू बरकरार था प्रेथम विश्यूद में सबसे 37-40 फाइटर प्लेनों में से एक था फोकर ट्राइप्लेन इसे जर्मन सेना के दोरा विक्सित किया गया था इस प्लेन में 110 HP का इंजन लगा हुआ था जो इसे हवा में एक गोली की रप्तार से उड़ने में मदद करता था इस प्लेन का वजन लगबग 1300 पाउंड था ये प्लेन मैकजिमम 185 किलोमेटर पर होवर की स्पीड प्राप्त कर सकता था और हवा में 20,000 फिट की उँचाई तक जाने की चमता रखता था आज के विमानों से अगर इसकी तुलना की जाए तो ये बहुत ही स्लो है लेकिन उस समय इस से तेज कोई और नहीं था इस फाइटर प्लेन में 7.92 mm की 2 mg08 मशीन गन लगी हुई थी इसमें एक बार इंदर बनने के बाद यह 80 मिनट तक हवा में उडान भर सकता था नमबर वन पेरिस गन पेरिस गन पर्थम विश्यूद का एक बेहद ही खतरना खतियार था यह जर्मनी के दोरा बनाई गई एक तोप थी इस तोप को सेना और नो सेना दोनों के दोरा इस्तमाल किया गया था इसका नाम पेरिस गन इसलिए रखा गया क्योंकि प्रथम विश्यूद में जर्मनी ने इसी तोप से पेरिस पर हमला किया था इस तोप में 200 mm और उससे बड़े आकार के गोलों का इस्तमाल किया जाता था इसका एक ही गोला तबाई मचाने के लिए काफी था यह आकार में बहुत बड़ी और वजनी थी लेकिन इसकी मारत समता भी इसी की तरह श्यांदार थी पेरिस गन की मारत समता 130 km थी मतलब यह गन आसानी से 100 से लेकर 130 km तक फाइरिंग कर सकती थी और वो भी 200 mm के गोलों के साथ अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि प्रथम विश्यूद में इस तोप का कितना खोफ होगा तो बस आज के लिए इतना ही आपको इन में से कौन सा हतियार सबसे बैस लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना मिलते हैं अगले सनिवार को श्याम 6 बजे तब तक के लिए खुस रहें मस्त रहें हस्ते रहें भगवान करें आप सभी का दिन सुब हो